Hey guys welcome back to my channel दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आप फोटो सॉप में आपका जो टैक्स होता है आप उसको इस्टाइलिस कैसे बना सकते हैं और आपने देखा हुआ कि जो बहुत सारे बैरिंग इंविटेशन होते हैं उसमें जो कपल्स के नेम बगेरा होते हम उनको स्टाइलिस लिखते हैं तो दोस्तों पहले मैं आपको बता दू कि कुछ ऐसे फॉंट होते हैं जो की पेड होते हैं उनमें उपसंस नहीं आते हैं और कुछ फ्री फॉंट्स होते हैं जिनमें उपसंस आते हैं उसको स्टायलिस बनाने के तो मेरे पास जो फॉन्ट अभी में यूज करने वाली हूँ ये फ्री फॉन्ट है मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में भी एड कर दिया है आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं तो बहां से डाउनलोड कर दीजेगा और शेलिए अप चलते हम फ तो मैं फॉन्ट स्लेक्ट कर रहे हूं यहां पर देखिए विकैम स्क्रिप्ट प्रो रागुलर तो यह जो फॉन्ट है मैं इसको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी एड कर दूंगी और वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं तो बहुत सारे फॉन्ट होते हैं इसी 20 तो मुझे नहीं पता कि CS6 में आता है या नहीं आता है तो फिलाल मेरे पास है 20 तो देखे यहां पे मेरे नीचे भी आ गए हैं इसमें ओटमेटिक भी आ गए हैं जैसे में डिकी डबलू मुझे ऐसा चाहिए ऐसा आ जाएगा यह वाला चाहिए में इस पर क्लिक करना है कुछ इस टाइप का आ जाएगा और इसके अलावद दोस्तों देखे मैंने जैसे इधर यह साइड वाला रहा था इस पर क्लिक किया तो यहा आपको घबडाने की जरूरत नहीं है यह option बिड़ो के अंदर यह देखे यहां पर ग्लिम्स आल्रेडी ओन है आपको इस पर क्लिक करना है तो यहां पर देखिए ध्यान रखें यहां पर अल्टरनेट्स फोर स्लेक्शन होना चाहिए इसका मतलब कि हम जो भी टेक्स यहां आप सेलेक्ट करेंगे वह वही वाले टेक्स दिखाई देगा जिस पर हमको अप्लाय करना है सब्समेने जी किया तो देकिए यहां पर मैंने जी पर भी एफेक्ट New एम अप्लाय कर दिया है एंड डे पर करती हूं तो देकिए यहां पर डे के आ गए हैं यहSp당 को सकते हैं और यहां पर मुझे सर्च करना है और ना मैंड्स तो दिखी यहां पर यह कुछ देकॉरेटिव आईटमस आ जाएंगे जैसे कि आपका टेक्स देकॉरेट करना है तो देखी कितिने सारे आरहे हैं यहां पर तो सपोस्थ सी कि मुझे चाहिए यह ले लेती हूँ मैं फिलाल य तो देखिए बैकूस से हटा दिया मैंने और इसके अलाव और भी कई सारे हैं नीचे आएंगे तो यह देखिए यह वाला लिया मैंने और आप इसको आपके जो टैक्स है है् עुक के एडिंग में आप इसको डेकुडेट पर सकते हैं like this, या फिर लाइक देश जैसा आप चाहे वैसा आप यहां पर इनको लगा सकती हैं तो अभी मैं और्नमेंट्स को डिलीट कर देती हूँ और यह सेंबॉल बगेरा हैं कॉर्ट्स हैं बहुत सारी चीजेश आपको इसमें मिल जाएंगी तो इनसे आप अपके टेक्स को डेकुरेट कर सकते हैं काफी अच्छे चीजे हैं बट मोस्ली मैं इन सब चीजों को यूज नहीं करती हूँ मैं अधिकतर यही उस करती हूँ और एक अल्टरनेटिव फूर स्लेक्शन्स यूज करती हूँ इस तरीके से आप आपके फॉर्म को क्रियेटिव कुछ स्टाइलिस बना सकते हैं और एक चीज और आपको बजा दो दोस्तों देखे मैं यहाँ पर कोई और दूसरा बैक्डाउंड ले लेती हूँ मैं चाहती हूँ कि यह जो टेक्स है मेरा इस वाले बैक्डाउंड में आ जाए बिना मूब किये बिना कॉपी किये तो इसका एक बहुत ही प्यारा सा सौटकट है बहुत ही अच्छा मतलब आसानी से कर सकते हैं तो आपको इस टेक्स के ओपर राइट कलिक करना है यहां पर राइट क्लिक करने के बाद दोस्तो तो मैं यहा तो उस पाल आना है पोने gonna इसट कर दोगी तो देखिए यह आ गया है तो अब यह हमारा आ गया है, तो अब हम इसका color change करने के लिए यहां से color change कर सकते हैं, simply कोई भी color ले सकते हैं, है ना, तो देखे दोस्तो इस तरीके से आप आपके जो font है, उसको stylist बढ़ा सकते हैं, दोस्तो मैं यहां पर एक और text लिखती हूँ, यहां पर मैं लिख देती हू लेती हूँ, और इन दौनों को उठा के इस group के अंदर डाल दिया, तो मैं चालती हूँ कि जो मेरा पूरा entire text है, इसका color change हो जाए, बिना एक-एक को select कियो हुए, तो हम क्या करेंगे, यहां पर text layer पे click करेंगे, और shift के साथ, आपके और भी अगर नीचे और भी layers हूँ, सब को shift के साथ, दबा के select कर लीजिए, उपर वाले और नीचे वाली को, तो आपको लेना है text tool, और यहां से आप, आपके layers का color change कर सकती है, उमीद करते हैं, दोस्तों, आपको आज का ये video पसंद आया होगा, और पसंद आया तो please, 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 एक like कीजिएगा, support कीजिएगा मुझे च